हेलो दोस्तों, बेटा कैसे हैं आप लोग? तो आपको पता है कि हम Mechanical properties of fluids पे डिस्कस कर रहे हैं और आप आज, आज आपको बहुत सारी चीजें भी यहाँ पे दिख रही होंगी। हम इनका यूज करके demonstration करके अगले हमारे टर्म को surface tension को एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो हमने क्या किया था, इससे पहले हमने Mercury Borometer और open tube manometer के जैसे हमने प्रेशर टाइप इंस्ट्रूमेंट्स को और प्रेशर कंसेप्ट को बहुत ज्यादा एक्सप्लोर कर लिया था। अब Mechanical properties of fluids का अगला सेक्शन काम करता है जो हमारा आज से शुरू होता है, उसे कहा जाता है surface tension. और इस surface tension में हम आज intermolecular forces और molecular theory इन टर्म्स को क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। तो intermolecular forces तो आपको पता है, नहीं पता है तो हम आज एक्सप्लेन कर देंगे। Molecular theory भी आपको पता है, नहीं पता है तो हम आज एक्सप्लेन पूरी तरह से उसको कर देंगे। और उन दोनों स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे हम किसे एक्सप्लेन करेंगे, surface tension को एक्सप्लेन करेंगे। अब सबसे पहली बात तो पूरा स्ट्रक्चर देखने के लिए, समझने के लिए आप बहुत ही शांति से वीडियो पूरा एंड तक देख लीजिए कि क्या उसमें होने वाला है। अब सबसे पहला वर्ड हमारे लिए होता है कि what is mean by surface. तो surface tension के लिए जो तीन चार प्राइमरी क्वेश्चंस मैं यहां पे पूछने वाला हूं वो आप यहां पे देख लीजिए। देखिए मेरे पास एक परमानेंट मार्कर है, ये हमारा रोज का मार्कर नहीं, this is my regular marker. ये हमारा कौन सा मार्कर है, परमानेंट मार्कर। अब मैं क्या कर रहा हूं, परमानेंट मार्कर से मैंने अपने board पे लिख दिया। अब क्या किया देखा, परमानेंट मार्कर ने मैंने क्या कर दिया, board पे लिख दिया। अब ये तो मिटेगा नहीं, अब हमारा board तो खराब हो गया। अब ये अगर नहीं मिटेगा, देखिए क्योंकि मैं इसको निकालने की कोशिश करता हूं, कितना पोंछने की कोशिश करता हूं, ये नहीं निकलता है, कितने भी जोर से मैं इसे पोंछूं। अब इसे निकालना कैसे है, अब निकालने के लिए अब क्या करेंगे हम, तो मैं क्या करता हूं देख लीजिए, ये आज के हमारे टॉपिक का बहुत ही अहम हिस्सा है। मैं अपना रेगुलर मार्कर लेता हूं, ये हमारा रेगुलर रोज का जो मैं आपको यूज करके देता हूं, और उसी मार्कर से जो हमने परमानेंट मार्कर पे एक लाइन बनाई, उस मार्कर पे, उस लाइन पे मैंने अपने एक ब्लू मार्कर से क्या बना दी, लाइन बना दी। मैंने क्या किया देखा, और अब मैं उसे एक दो चार सेकंड ऐसे ही रहने दूंगा, तो उसे दो सेकंड रहने देते हैं। तो हो गए हमारे दो सेकंड। अब मैं क्या करता हूं, इसे पोंछ लेता हूं एक बार। अब आप समझेंगे उस कपड़े पे कुछ है क्या, कुछ भी नहीं है, बस मैं हाथ से ही पोंछ रहा हूं।
और परमानेंट मार्कर भी बेटा हमारे board से क्या हो गया, निकल गया। समझ में आ रहा है आपको कि हुआ कैसे? अब आप परमानेंट मार्कर कहीं और जगह से किसी और चीज से निकाल के देखेंगे, that is a different point. मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि हमारा ये हुआ कैसे, ये हमारे intermolecular forces का कंसेप्ट है। दूसरा एक कंसेप्ट हम डिस्कस करेंगे। देखिए पानी है, पानी पे जब मैं एक हल्का, एकदम हल्का, देखिए हॉलो है, एकदम हॉलो टेडी बेयर का मेरे पास एक पोर्शन है, मैं पानी में डालता हूँ, वो धीरे से कहाँ चला गया, नीचे चला गया, वो डूब गया। और जब मैं पेन जो कंपैरेटिवली उस पोर्शन से उस एक टेडी से ज्यादा बड़ा है, वो फ्लोट हो रहा है। तो ये भी क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? ये हो रहा है with due to surface tension. हमारा जो प-, हमारा जो इंक था वो निकला ड्यू टू intermolecular forces. तो ऐसे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का हमारे पास यहाँ पे आंसर मिलने वाला है। तो प-, चलिए सबसे पहले चलते हैं intermolecular forces के पास, जिसे हम इंक पेन्स के जरिए एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो मजा आने वाला दोस्तों, तो चलिए इन्हें एक्सप्लेन करते हैं अब। तो चलिए intermolecular forces के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले intermolecular forces बेटा दो टाइप के होते हैं। आपने केमिस्ट्री में इन्हें पढ़ा भी होगा बहुत बार, मैं इनका demonstration भी आपको दूँगा। एक टाइप का फोर्स होता है cohesive force, एक टाइप का फोर्स कौन सा, कौन सा होता है, adhesive force. अब cohesive force और adhesive force में बेसिक डिफरेंस क्या है, तो cohesive force है force of attraction between molecules of same substance, एक ही सब्सटेंस जिनके, यानी समझ लीजिए वाटर वाटर में का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, एयर एयर मॉलिक्यूल्स में का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, that force of attraction is cohesive force. और जब मैं क्या करता हूँ, वाटर जब यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्पिल करते हैं, समझ लीजिए हमारे पास यहाँ पे पानी है, अब इस पानी को मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे स्पिल करता हूँ। अब यहाँ पे दो ड्रॉप्स हैं, इन दो ड्रॉप्स में, ये, इन दो ड्रॉप्स को हमने board पे डाला है, तो board और ड्रॉप में कौन सा फोर्स है, अडेसिव है। और इन दो ड्रॉप्स को मैं जब एक साथ एक दूसरे के नजदीक लाता हूँ तो इनका एक बहुत बड़ा ड्रॉप बन जाता है, क्योंकि वाटर वाटर में कौन सा फोर्स होगा, cohesive force होगा। समझ में आ रहा है आपको? तो ये एक दूसरे के नजदीक जाते ही क्या होता है, देखिए आप यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक छोटा सा ड्रॉप इस ड्रॉप के बाजू में लगा लेता हूँ। अब ये दो फोर्स एक दूसरे, ये दो दो ड्रॉप एक दूसरे को अट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं। इन दो ड्रॉप्स को देखिए आप, दिख रहा है? तो मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा सा नजदीक लाता हूँ, यहाँ पे छोड़ देता हूँ, और ऑटोमेटिकली ये बाजू, बाजू का ड्रॉप जो है वो उसको अट्रैक्ट कर लेता है। तो that is called as force of attraction. अब cohesive force हमेशा ज्यादा ही होगा, इसे हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? देखिए हमारे पास फिर से परमानेंट मार्कर है, इसमें इंक है, हमारा टेम्पररी मार्कर है जिसमें भी इंक है। अब क्या करता हूँ मैं, परमानेंट मार्कर से मैंने हमारे board पे कुछ लिख दिया।
जिस दिन ये लिखना मिट, मिटना बंद हो जाएगा मेरा board खराब हो जाएगा। लेकिन हम साइंस पे ज्यादा बिलीव करते हैं। हमने क्या किया, परमानेंट मार्कर से हमारे board पे कुछ तो भी लिख दिया है। अब कौन सा फोर्स सेटिस्फाई हुआ है कि इंक और board में एक स्ट्रॉन्ग कौन सा फोर्स है, adhesive force है, because these are the molecules of different substances. मैं इसको पोंछने की कोशिश करता हूं, ये निकलता नहीं है, क्योंकि मेरे हाथ के मॉलिक्यूल्स और इंक मॉलिक्यूल्स, इन दोनों में भी कौन सा फोर्स होगा बेटा, adhesive force ही होगा, ये निकलता नहीं है। मैं अब क्या करता हूं, मैं हमारे पेन से, दूसरे पेन से इस इंक पे एक इंक की लेयर बना देता हूं। समझ में आ रहा है आपको क्या हो रहा है? यानी अब यहां पे हुआ क्या, तो जो cohesive force board और इंक में था उससे ज्यादा, उससे स्ट्रांग cohesive force मैंने इंक और इंक में एस्टेब्लिश कर दिया। अब हमारे पास जो फोर्स है जो इंक और इंक में है, मैं क्या करता हूं, उसको रब करने की कोशिश करता हूं, हमें दिखता है कि हमारा परमानेंट मार्कर से लिखा हुआ भी क्या हो गया है, मिट गया है, क्योंकि इंक इंक का फोर्स ज्यादा स्ट्रांग है। ये देखिए, समझ लीजिए ये board है, इस पे ये परमानेंट मार्कर की इंक थी, ये इस पे चिपक गई थी। अब इसके ऊपर एक दूसरी इंक जब आई तब इसने नीचे से फोर्स छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया, यानी कम कर दिया, क्योंकि क्या उसको उसका सेम सब्सटेंस ऊपर मिल गया, यानी कौन सा फोर्स प्रोड्यूस हो गया, cohesive force प्रोड्यूस हो गया। ये हमेशा याद रखिएगा बेटा, ये cohesive force कैसा है, स्ट्रांग है, हमें surface tension में काम में आने वाला है। तो surface tension में cohesive force is a stronger force, adhesive force is a weaker force. ये एक बेसिक टर्मिनोलॉजीज है, और दो तीन बेसिक टर्मिनोलॉजीज हैं जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, फिर molecular theory पे आगे बढ़ेंगे। ये आपको समझ में आ गया, मजा आ गया इसमें, तो आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इन दो टर्म को हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। टर्म्स नहीं है, बहुत जस्ट सिंपल एकदम दो टर्मिनोलॉजीज है कि एक समझ लीजिए यहां पे हमारे पास मॉलिक्यूल था वाटर का, अब ये दूसरे वाटर मॉलिक्यूल को क्या कर सकता है, अट्रैक्ट कर सकता है। अब जितने दूर तक इसका अट्रैक्टिव फोर्स एक्ट करेगा उस दूरी को कहा जाता है रेंज ऑफ मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन। क्या कहा गया, range of molecular attraction. The maximum distance up to which molecular forces are effective is known as range. और ये रेंज कितनी होती है मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन की, ten raise to power minus nine metre. यानी हमको पता चल रहा है ये बहुत ही छोटी बातों का बात, बात चल रही है यहाँ पे, है। तो ये हो गई समझ लीजिए रेंज। अब इस वाटर मॉलिक्यूल को हमने क्या कंसीडर कर लिया, सेंटर, इधर ten raise to power minus nine, इधर ten raise to power minus nine, इधर टेन रेस टू पावर, इधर टेन रेस टू पावर, सब तरफ ten raise to power minus nine चलेगा ना उसका।
सब तरफ ten raise to power minus nine पे वो क्या करेगा, काम करेगा। तो यहाँ पे अगर एक स्पीयर इमेजिनरी, सब इमेजिनरी है, यहाँ पे अगर एक हमने स्पीयर ड्रॉ कर लिया तो हम ये कह सकते हैं क्या कि इस स्पीयर में इस मॉलिक्यूल की हुकूमत चलती है कि भाई इस स्पीयर का राजा ये मॉलिक्यूल है, और इस स्पीयर में the imaginary sphere taking molecule as a centre and range as a radius in which intermolecular forces act. That वो जो स्पीयर है उसका, उसमें उसका इन्फ्लुएंस है। अच्छा वर्ड है कि नहीं, इन्फ्लुएंस। तो उस स्पीयर को कहा जाता है स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, कि उसमें उसकी हुकूमत है। अब इसके बाहर अगर मॉलिक्यूल रहेगा, अगर यहाँ पे मॉलिक्यूल है तो इन मॉलिक्यूल्स पे उसका बस नहीं चलता है, इन मॉलिक्यूल्स पे वो काम नहीं करेगा, इन मॉलिक्यूल्स को वो अट्रैक्ट नहीं कर सकेगा, cohesive हो या अधेसिव हो। तो ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया, ये हमारे हो गए intermoleclar forces और उनके रेंज के बारे में। ये समझ में आ गया बेटा? ये तो तभी समझ में आ गया होगा जब हमने इंक पे से इंक निकाल लिया था, ये तो इंपॉर्टेंट पार्ट था। ये निकलने के बाद में एक और चीज आगे बढ़ती है हमारी, एक जो, एक और चीज जो बचती है एक्सप्लेन करने के लिए, वो है ये कि ये हमारा छोटा सा बच्चू ये नीचे कैसे चला गया और ये कैसे ऊपर रह गया। तो इसके बारे में सोचिए, तब तक मैं board क्लियर करता हूं एक बार ये क्या हुआ होगा। और do you think कि ऐसा क्यों होता है कि उनका वेट भी नहीं है, weight is not a factor here. जो बोल रहे हैं कि वेट जिसके दिमाग में आएगा सर वेट का, तो वेट का इश्यू हो सकता था बेटा, लेकिन जब हम ग्रेविटी के बारे में डिस्कस करते थे यहाँ पे वेट का कुछ इश्यू नहीं है, यहाँ पे एक अलग चीज है, इसे कहा जाता है surface tension. अब ये हमारे पास आ गया, बॉल आ गया, इस बॉल में वाटर है समझ लीजिए, हमारा board खराब हो सकता है लेकिन जान लीजिए अब, और यहां पे हमारे पास ये एक है। जब मैं इसे अंदर रखता हूं तो देखिए अब, अब ये टिक गया। जब मैं इसे थोड़ा सा टेढ़ा करता हूं ये नीचे चला गया। फर्क दिखा आपको क्या हो रहा है? जब मैं उसे एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टल रखने की कोशिश करता हूं तब वो टिक जाता है, वो भी बहुत कम समय, एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टल, और जैसे ही थोड़ा सा उस पर पानी चला जाता है वो नीचे चला जाता है। पेन भी जब वर्टिकल रखता हूं तो वो वर्टिकल नीचे जाने की कोशिश करता है, लेकिन उसे जंप करके फिर से हॉरिजॉन्टल आ जाता है। वाटर एक एज अ सरफेस इन्हें प्रोवाइड कर रहा है। मैं जब उस समझ लीजिए मैं खड़ा हो गया तो मैं नीचे चला जाऊंगा ना, क्यों? तो वाटर कुछ चीजों को एज ए सरफेस मिल जाता है। देखिए हमने एक बैंगल डाली, ये थी, इसके लिए सरफेस था क्या वाटर? नहीं था। कुछ चीजों के लिए surface as a surface water, कोई कीड़ा है वो यहाँ पे चल सकता है तो वो एज अ सरफेस एक्ट हो रहा है। तो ये कुछ चीजें कौन सी चीजें हैं? वाटर चीजों में डिफ्रेंशिएट करता है क्या? तो नहीं। वाटर की एक प्रॉपर्टी है, इस वेसल की एक प्रॉपर्टी है। इस वेसल को शांति से एक बार देख लीजिए, ये, ये, ये ऊपर का सरफेस आ गया, ये इधर नीचे समझ लीजिए, समझ एक मैं, मैं आपको दिखा देता हूं, ये सरफेस के मॉलिक्यूल्स है कुछ, यहाँ के नीचे के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, ये बीच में के कुछ मॉलिक्यूल्स हैं। हम क्या करेंगे, इन तीनों मॉलिक्यूल्स को कंसीडर कर लेते हैं, तीनों मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करेंगे और उनकी एक सब्सटेंशियल theory पढ़ेंगे पहले, फिर हमें समझ में आ जाएगा कि हो क्या रहा है, कि सरफेस कैसे क्या प्रोवाइड हो रहा है, कि एज अ फिल्म यहां पे क्यों प्रोड्यूस हो रही है वाटर की। आ रहा है समझ में? तो चलिए एक बार molecular theory की तरफ चलते हैं। तो पहले मैं बताऊंगा, समझाऊंगा, फिर हम लिखेंगे molecular theory. Molecular theory तीन मार्क के लिए exam में बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट आ सकती है। तो शांति से देखिए, डायग्राम आप निकाल लीजिएगा इसके, क्योंकि बाद में लिखते टाइम मैं क्या करूंगा, डायग्राम नहीं निकालूंगा, आपको यही डायग्राम निकालनी है। वेसल थोड़ा सा सीधा कर लीजिएगा, मैं अभी सीधा नहीं करूंगा क्योंकि उसमें टाइम जाएगा। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक वेसल लिया है हमने, कंटेनर, जो हमारा कंटेनर था, कंटेनर को भी लेके आता हूं। यहां पे हमारा कंटेनर आ गया, उसमें हमने क्या कर लिया, पानी भर लिया। आ गया समझ में? अब मैं क्या करता हूं, मैं तीन मॉलिक्यूल्स कंसीडर करता हूं। शांति से देखिए क्या है, ये है मेरा मॉलिक्यूल ए, कैसे है, बहुत नीचे है, अंदर कहीं तो भी यहां पे ए है। आ गया समझ में? दूसरा मॉलिक्यूल कंसीडर करता हूं मैं, मॉलिक्यूल बी, ये यहां पे है, कहां पे तो मॉलिक्यूल। आ गया समझ में? ये हमारा मॉलिक्यूल बन गया मॉलिक्यूल बी, सरफेस के थोड़ा सा कैसे है, नीचे है। और थर्ड मॉलिक्यूल मैं कंसीडर करता हूं मॉलिक्यूल सी, ये कहां पे है, सरफेस पे है। अब इन तीनों मॉलिक्यूल्स का intermoleclar forces तो एक्ट होंगे ना, इन तीनों मॉलिक्यूल्स की क्या देखेंगे हम, रेंज देखेंगे और देखेंगे स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है। तो आपको समझ में आ गया होगा कौन से मॉलिक्यूल कंसीडर किए हैं। सबसे पहले कंसीडर किया है ए, जो सबसे नीचे है। अब ए के इर्द गिर्द जब मैं एक स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस क्या करता हूं, ड्रॉ करता हूं, अच्छा ड्रॉ करिएगा, एक स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस जो मैं क्या करता हूं, ड्रॉ करता हूं, तो ये स्पीयर ऑफ इन्फ्लुएंस में सब तरफ, सब तरफ लिक्विड ही लिक्विड है और सेम लिक्विड है, वाटर ही है ना, सब तरफ क्या है, लिक्विड ही लिक्विड है, वाटर ही है। एक ही टर्म में हमें सम-, समझा दूंगा पूरा molecular theory क्या है। तो ए पे सब तरफ से जो फोर्स एक्ट हो रहा है बेटा, सब तरफ से, वो force, net force ए पे जो नेट फोर्स एक्ट हो रहा है वो कैसा है? जीरो है। समझ में आ रहा है कि ए के आसपास सब तरफ क्या है? पानी ही पानी है, लिक्विड ही लिक्विड है, सेम लिक्विड, केरोसिन होगा, पानी होगा, ग्लिसरीन होगा, जो आप मर्क्यूरी जो लिया है वो, लेकिन सेम लिक्विड है, है? तो नेट फोर्स ऑन ए कैसा है? जीरो है। बी का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस अगर आप ड्रॉ करेंगे तो कुछ पोर्शन में एयर भी मिल जाती है, बाहर निकलता है थोड़ा सा, है, तो कुछ पोर्शन में उसके लिए क्या मिल जाती है? एयर। ये उसका हो गया स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस, ऐसे ड्रॉ कर लिया हमने, है, ये ऐसे हमने ड्रॉ कर लिया स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस। अब क्या है, वाटर वाटर में जो फोर्स है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वाटर एयर में कौन सा फोर्स है? कोहेजिव नहीं है, कैसा है? अधेजिव है। और वाटर वाटर में कैसा है? कोहेजिव है। अब हम क्या कहे थे कि cohesive force कैसा है? स्ट्रांग फोर्स है। cohesive force कैसा है? स्ट्रांग। तो बी पे भी नेट फोर्स कौन सी डायरेक्शन में है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में। बी का नेट फोर्स कौन सी डायरेक्शन में? डाउनवर्ड। क्यों डाउनवर्ड? क्योंकि बी पे लिक्विड कौन से डायरेक्शन में जा रहा है? डाउनवर्ड डायरेक्शन को उसके Forces लेके जा रहा है, क्योंकि अपवर्ड डायरेक्शन में कौन सा फोर्स लगेगा? एयर लगेगा। जो एयर का फोर्स होगा अडेसिव, एयर का फोर्स कैसा होगा? adhesive force होगा, है। तो हमें ये नहीं निकालना, हमें बस स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंसेस निकाल के बताना है। ये हो गया बी हो गया, एक हो गया सी। अब सी का half in air and half in water आता है, पूरा निकालना चक्र ऐसा, half in air half in water, ऐसा अगर होगा तो क्या हो जाएगा? इसमें हम एक चीज कह सकते हैं कि एयर वाटर का फोर्स कैसा हो गया बेटा? अधेजिव हो गया। और वाटर वाटर का फोर्स कैसा हो गया? कोहेसिव हो गया। तो cohesive force कैसा है? स्ट्रांग फोर्स है। तो सी पे भी नेट फोर्स किधर जा रहा है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। नेट फोर्स कैसे जा रहा है? डाउनवर्ड। तो सब Forces यानी इधर जो सरफेस का फिल्म है उसके सब Forces किधर जा रहा है? डाउनवर्ड डायरेक्शन को जा रहा है। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट लाइन हम लिखेंगे that surface of the liquid behaves as a stretched elastic membrane, यानी जैसे कोई मेम्ब्रेन है जो यहां पे स्ट्रेच की है। अब स्ट्रेच्ड इलास्टिक मेम्ब्रेन के जैसे अगर वो बिहेव करेगा, स्ट्रेच्ड इलास्टिक मेम्ब्रेन में कोई भी चीज जब हम खींचते हैं तो उस पर एक लेयर तैयार हो जाता है कि नहीं? तो वैसे लेयर के जैसे हमारा लिक्विड क्या कर रहा है? बिहेव कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसके पहले मॉलिक्यूल को भी कैसे जाना है? नीचे जाना है, अंदर की तरफ जाना है, अंदर की तरफ जाना है। यानी यहां पे इस पे, इस लाइन पे, जैसे क्लासरूम में फर्स्ट लाइन पे टेंशन होता है कि नहीं, कि सर कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, और आखिरी मॉलिक्यूल टेंशन फ्री है क्योंकि उसके आसपास तो सब cohesive force वाले।
इसके अंदर नहीं है वैसा। तो ये जो टेंशन यहाँ पे सरफेस पे है, that tension is called as surface tension. आगे आपको समझ में surface tension क्या है कि it behaves as a stretch elastic membrane. जो सरफेस की बात चल रही है, नीचे का कुछ भी नहीं है हमारे कंसेप्ट में। हम बस इस सी मॉलिक्यूल के बारे में बात करें, बी के बारे में भी नहीं बात करेंगे क्योंकि बी सरफेस पे नहीं है। इसमें एक्सप्लेन करने के लिए हमने तीन मॉलिक्यूल्स कंसिडर कर लिए, लेकिन ए बी सी के टाइम पे हम जब एक्सप्लेन कर रहे हैं तो बस किसके बारे में बात होगी, सी के बारे में बात होगी कि सी का नेट फोर्स किधर है। सी डाउनवर्ड डायरेक्शन को नेट फोर्स लगा रहा है और सी के इसमें हम क्या कह सकते हैं, surface tension है। तो ये थी molecular theory of surface tension. एक बार लिख के देखेंगे, मैं आपको बताऊंगा चार पांच पॉइंट्स में हमें इसे लिखना पड़ता है। तो molecular theory of surface tension exactly लिखते कैसे हैं, बेटा आप हेडिंग भी लिख लीजिएगा और हम मैं बस आपको बताऊंगा कि कैसे लिखना है, तीन पॉइंट्स कंसिडर करके एग्जैक्टली समझ में आ गया आपको। तो एक बार लिख के देखते हैं। तो पूरी theory board पे बिठा दी है मैंने, डायग्राम निकाल के रखी होगी आपने, बहुत हार्ड था ये, लेकिन आपको पढ़ के सुनाता हूं एक बार हमने क्या लिखा होगा। हमने सबसे पहले क्या कंसिडर किया था, एक ए मॉलिक्यूल था जो सबसे नीचे था, B was just below the surface and C was on the surface. बहुत हार्ड था लिखना, बट समहाउ ये मैनेज कर गया मैं। तो consider three molecules of liquid with their sphere of influences. A कहां पे है, totally inside the liquid, it is surrounded by liquid. A का एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ पे ब्लैक, ब्लैक पेन से लिख लिया है, जो हम एक्सप्लेनेशन टू एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे ताकि आप इजीली समझ जाएंगे। A is totally inside the liquid. अब ए के बारे में क्या लिखा, molecule A is surrounded only by liquid, so there are only cohesive forces acting on it from every direction. सब तरफ से कौन से forces हैं, cohesive forces. So net force on A is zero. तो ए पे का फोर्स हमारा बेटा क्या हो गया, जीरो आ गया। बी के बारे में ग्रीन ग्रीन पे पढ़ेंगे एक बार। B it is just below the surface, sphere of influence partially in air and remaining in water. Water के बजाय लिक्विड लिख लेते हैं यहाँ पे, लिक्विड, ओके हो गया। तो B has two forces, liquid liquid and liquid air. मैंने वाटर को रब कर दिया क्योंकि वाटर के बजाय और भी दूसरा कोई लिक्विड हो सकता है। तो B has two forces, one is liquid liquid and another is liquid air, but cohesive force liquid liquid is it is stronger force, so net force on B is in नीचे जा रहा है। बी भी कहां पे जा रहा है, नीचे जा रहा है। Net force is in downward direction. और अब जिसकी बात चली है वो सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा, सी। अब सी क्या है, C it is on the surface and sphere of influence half in air half in water. Water के जगह यहां पे भी क्या कर लेंगे, लिक्विड कर लेंगे। हाफ इन कैसे कर लेंगे, लिक्विड। तो C has half sphere of influence in liquid, half in air due to low density. अब लो डेंसिटी को एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। एयर की डेंसिटी लो है, यानी एयर वाले पोर्शन में मॉलिक्यूल्स भी कैसे होंगे, कम होंगे।
तो नेट फोर्स वैसा भी उसका कैसा लगेगा, कम लगेगा। समझ में आ रहा है ना कि समझ लीजिए ये सरफेस था हमारा, एक बार देख लेते हैं, ये हमारा सरफेस है, सरफेस पे यहाँ पे क्या था, सी था, ऐसा स्ट्रक्चर बन गया था। अब इधर पानी है, इधर क्या है, एयर है। अब समझ लीजिए कोहेसिव और अडेसिव कभी सेम हो भी गए, लेकिन वाटर के मॉलिक्यूल्स कैसे हैं, ज्यादा है, और एयर के कैसे हैं, कम है, क्योंकि एयर की डेंसिटी भी कैसी है, कम है। तो अगर बाय चांस दोनों तरफ का फोर्स भी सेम हो गया तो इधर भी नेट डायरेक्शन कैसी रहेगी फोर्स की, डाउनवर्ड ही रहेगी, क्योंकि एयर की डेंसिटी भी कैसी है, कम है वाटर से। है क्या समझ में? तो C has half sphere of influence in liquid, half in air. Due to low density and adhesive force of air, C gets attracted by cohesive force inside the liquid in downward direction. सब नीचे जा रहा है, सब ऐसे डाउनवर्ड डायरेक्शन, ऐसा बेंड हो रहा है, सब नीचे जा रहा है। तो यहाँ पे तो टेंशन क्रिएट होगा ही ना, नीचे नीचे खींचा जा रहा है, सब नीचे खींचा जा रहा है, तो अंदर जगह ही नहीं बची है। तो जो ऊपर है उनको क्या प्रोड्यूस हुआ, टेंशन प्रोड्यूस हुआ। एंड दस ये बहुत सबसे इंपॉर्टेंट लाइन इस पूरे क्वेश्चन की, the surface of liquid behaves as a stretched elastic membrane. Pen गिर गया। Thus surface of liquids behaves as a stretched elastic membrane and this tension क्या कहा जाता है, surface tension. खुल गया चैप्टर का दरवाजा नया। ये कौन सा टेंशन बन गया, surface tension. अब surface tension को पकड़ के हमें बहुत घूमना है बेटा, दो तीन दिन, बहुत इंपॉर्टेंट है। आ गया समझ में आपको? लेकिन molecular theory समझ में आई? बहुत एक्सपेरिमेंट्स करेंगे इस चैप्टर में, बहुत इंटरेस्टिंग आने वाला है। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट निकालिए, लिखते रहिए, भेजते रहिए। जिनको व्हाट्सएप नंबर चाहिए वो कमेंट बॉक्स में पूछते रहिए। होमवर्क भेजेंगे, मिलते रहेंगे, टेस्ट भी मैं प्रोवाइड करूंगा, सब होता रहेगा, बस आप पढ़ते रहिए, मैं पढ़ाता रहूंगा। Thank you बस।